दोस्तों, हमारे क्लिनिक पे जो डॉग्स के केसेस होते हैं उसमें 80 परसेंट केसेस सारे स्किन प्रॉब्लम के होते हैं। तो आज मैंने सोचा कि सारी की जितने भी टाइप की स्किन प्रॉब्लम्स होती है उनकी कंबाइंड वीडियो बनाई जाए और आपको पूरा का पूरा ज्ञान दिया जाए। इस वीडियो में हम हर तरह की होम्योपैथी दवाई, होम रेमेडी और जो एलोपैथी दवाई है और किस टाइप के शैम्पूज यूज़ करने हैं, हम सारा एक ही वीडियो में समझेंगे। तो इस वीडियो में पूरा बने रहना, लास्ट तक देखोगे तभी ये वीडियो समझ में आएगी। तो गाइज मोटे मोटे तौर पे स्किन प्रॉब्लम चार टाइप की होती है। पहली होती है फंगल इन्फेक्शन, सेकंड होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, तीसरा होता है पैरासिटिक इन्फेक्शन, टिक्स माइट्स वगैरह वाला, और चौथा है एंडोक्राइनोलॉजी की वजह से जो स्किन प्रॉब्लम। चीज़ों को हम डिटेल में जानेंगे, कैसे कैसे हमारे को डायग्नोसिस होता है, उसका क्या क्या ट्रीटमेंट हमने करना है। तो सबसे पहले लेते हैं फंगल डिसीज़ को। Fungal disease basically rainy season में ज़्यादा होता है, जो ज़्यादा डॉग पानी में रहते हैं, जाके बाथरूम में गर्मी के अंदर बैठ जाते हैं, या कहीं पर मॉइस्चर वाले सीज़न में रह रहे हैं, या ऐसी जगह रह रहे हैं जहाँ पर पानी वानी पड़ा रहता है, तो इस टाइप के डॉग के अंदर फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा कॉमन है। फंगल इन्फेक्शन में क्या होता है कि स्किन की थोड़ी थोड़ी स्केलिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, फ्लेकी सी स्किन हो जाती है, किसी किसी में एक्सट्रीम केसेस के अंदर स्किन बिल्कुल ब्लैक कलर की हो जाती है। ज़्यादा आर्म पिट्स है डॉग की वहाँ पर होती है, गर्दन के नीचे स्किन फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा कॉमन है, और पोडोडर्मेटाइटिस जो पैरों के अंदर इन्फेक्शन हो जाएगा उसके अंदर बड़ा कॉमन है फंगल। तो सबसे पहले जो फंगल इन्फेक्शन के लिए हम यूज़ कर सकते हैं विनेगर, जो सा सिरका होता है, चाउमीन वाउमीन में डलता है, किचन में सबके पास होता ही है ये। तो आपने सिरके को 50 परसेंट डाइल्यूट कर लेना, आधा आध पानी मिला के पूरी बॉडी बॉडी के ऊपर पेंट टाइप का करना है, कॉटन से लगा के सारे शरीर पे लगा देना है। ये जितनी भी मैं दवाइयाँ आपको बता रहा हूँ, जितने भी होम रेमेडी बता रहा हूँ, आइज़ को थोड़ा सा अवॉइड करना है, आइज़ में नहीं लगने देनी हमने, और थोड़ा सा चाटने नहीं देना होता डॉग को। तो आपने सिरका पूरे शरीर पर लगा के छोड़ देना है हाफ एन आवर तक, और उसके बाद उसकी वॉशिंग करनी है। वॉशिंग मैं लास्ट में बताऊंगा, सबकी कॉमन वॉशिंग है, तो उसमें जो जो स्टेप है वो सारे हम लास्ट में सुनेंगे। सबसे पहले आपने सुन लिया जो सा अपना सिरके वाला फार्मूला, बहुत ही बढ़िया रहेगा। इसके अलावा अगर होम्योपैथी की बात की जाए तो आर एटी टू जो सी है, जो मैं दवाइयाँ आपको बता रहा हूँ, या तो कॉपी पेन लेके बैठ जाओ भाई, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाओ, मैं सारी दवाइयों के स्क्रीनशॉट दे दूंगा, इसी पे ही आप स्क्रीनशॉट लेके अपने पास प्रिजर्व कर सकते हैं, इस वीडियो को सेव भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो होम्योपैथी होती है इसके लिए वो है R eighty two. R eighty two बहुत ही बढ़िया काम करती है भाई, दस दस बूंदे सुबह शाम बच्चे की जीभ पे गिरानी है, उससे उसके जो जितनी भी टाइप की फंगल इन्फेक्शन है वो सारी क्योर हो जाएगी। अब इसके अलावा अगर डॉग कंटिन्यूसली खारिश करे जा रहा है, स्क्रैचिंग करे जा रहा है अपने आप को, तो आर्सेनिक की होम्योपैथी दवाई आती है, बहुत ही बढ़िया काम करती है। पोटेंसी सारी आपको इसकी स्क्रीन पे आ जाएगी, डोज भी सारा स्क्रीन पे आ जाएगा। सेकंड टाइप का जो सा इन्फेक्शन होता है वो होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, पायोडर्मा जिसको बोलते हैं। इसका टिपिकल सिम्टम क्या होता है, रेडनेस हो जाते हैं, जहाँ बेली वाले एरिया पे ज़्यादा होती है, आर्म पिट्स पे भी होती है, और नोड्यूल्स बन जाते हैं हर जगह स्किन के ऊपर, थोड़े थोड़े पस के ग्रेन्यूल से टाइप के हो जाते हैं, थोड़ा सा पिंपल टाइप के बन जाते हैं। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को शो करता है डॉग के अंदर। इसके लिए जो होम्यो जो हमारी होम रेमेडी काम करती है वो होती है कैम्फर ऑयल। कैम्फर ऑयल को आप फिफ्टी परसेंट डाइल्यूट करके कोकोनट ऑयल में डाल सकते हैं, नहीं तो सिंपल आप कोकोनट ऑयल जो अपना नारियल तेल है उसमें कपूर को मिक्स करके, कपूर की डली आती है, बड़े कॉमन नॉर्मली मिल जाती है, जो पूजा पाठ के अंदर जलाने के लिए यूज़ करते हैं, उसको पीस के उसके अंदर डाल दो कपूर को कोकोनट ऑयल के अंदर, और वो भी पूरे शरीर पे आपने लगा देनी है अपने डॉग के, और हाफ एन आवर तक छोड़ देना है। ये बहुत ही मार्वेलस काम करती है गाइस। जहाँ पर बहुत इचिंग हो रही है, स्किन की रेडनेस है, डॉग बहुत रेस्टलेस है, ये बहुत ही सूदिंग रहता है डॉग के स्किन के लिए। इसके अलावा आप बोरिक एसिड भी ले सकते हो। बोरिक एसिड लगभग एक चम्मच 100 एम एल वाटर में डाल के बोरिक एसिड का भी पूरे शरीर पे स्प्रे किया जा सकता है। ये भी बहुत ही बढ़िया काम। बैक्टीरियल इन्फेक्शन में हम बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं। पानी के अंदर मिला के एक चम्मच बेकिंग सोडा 100 एम एल पानी में मिला के पूरी बॉडी पे जहाँ जहाँ इन्फेक्टेड एरिया है वहाँ पर आप स्प्रे कर सकते हो या कॉटन से लगा सकते हो, बहुत ही बढ़िया रहता है। इसमें जो होम्योपैथी दवाई काम करेगी वो है सल्फर। सल्फर थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है गाइस। मैंने पहले भी अपनी काफ़ी वीडियोज़ में बताया, सल्फर मेरी फेवरेट ड्रग है। किसी भी टाइप के स्केबीज में भी काम करती है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में बहुत ही बढ़िया काम करती है। इसके अलावा डॉग के अंदर अगर साथ में इचिंग भी हो रखी है, इंटेंस खारिश वगैरह कर रहा है डॉग अगर आपका, तो आर्सेनिक एल्बम जो पहले पहले बताई थी आपको, बहुत ही बढ़िया वर्क करती है, आप इसको बेझिझक दे सकते हो। इसके अलावा जो स्किन फोल्ड के अंदर इन्फेक्शन हो रखे होते हैं, खासकर जो भी रिंकल वाली ब्रीड है, पग है या बुलडॉग वगैरह है, उनके टेल के फोल्ड के अंदर कहीं पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है या फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, तो दोनों में कास्टिकम बहुत बढ़िया काम करती है। कास्टिकम होम्योपैथी दवाई है, थर्टी पोटेंसी में यूज़ करनी है और आप ओरली भी डाल सकते हो और जो स्पॉट है वहाँ पर भी डाल सकते हो। इसके अलावा अगर आपके डॉग के अंदर जख्म टाइप के बन गए हैं तो उसके लिए मेरी फेवरेट ड्रग है कैलेंडुला। कैलेंडुला बहुत ही मार्वलस काम करती है भाई। कैलेंडुला का पेस्ट भी आता है, इसके ऑइंटमेंट टाइप के भी आते हैं। तो कहीं पर अगर आपके डॉग के अंदर बहुत ज़्यादा पायोडर्मा टाइप का और क्या स्मेल आ रही है, वहाँ पर आप कैलेंडुला का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो, ऑइंटमेंट भी यूज़ कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया वर्क करता है। तो तीसरे टाइप की जो स्किन इन्फेक्शन है, जो मैं भी इन सारी चीज़ों को कंबाइन भी करूँगा, क्योंकि मोस्टली जो अपना स्किन इन्फेक्शन होते हैं वो सारा के सारा मिक्स्ड इन्फेक्शन भी होता है कई बार, तो हम वीडियो को दोबारा कंपाइल करेंगे, पहले हम इंडिविजुअली सारा कुछ देखते जाते हैं। तीसरा जो सा है स्किन प्रॉब्लम का वो मेजर रीज़न है जो कि है पैरासिटिक। पैरासिटिक में आ जाता है जो टिक्स हैं, माइट्स हैं और जो उनसे ये फ्लीज हैं, फ्लीज एलर्जी, फ्ली एलर्जी बहुत ही कॉमन है डॉग के अंदर। तो इस टाइप के केसेस के अंदर हमने दोनों जो फार्मूले हैं वो तो यूज़ कर ही सकते हैं, साथ में कुछ एलोपैथी दवाइयाँ हमारे को यूज़ करनी पड़ेंगी। इसमें पेस्टिसाइड टाइप के यूज़ करने पड़ते हैं, जिसमें ब्यूटॉक्स हो गया, आपका टिक टैक हो गया, रिड हो गया, इस टाइप की चीज़ें बहुत ही बढ़िया काम करती है। एक जो बड़ इसके अलावा गाइस जो पैरासिटिक इन्फेक्शन है माइट्स वगैरह की वजह से हो रहा है, उसमें सल्फर लाइम डिप भी बहुत ही बढ़िया काम करता है। थोड़ा सा कॉस्टली होता है पर इफेक्टिव है, आप बिल्कुल बेझिझक इसे अपने डॉग पे अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आएंगे इसके। मिस यूज ड्रग है एक, आइवरमेक्टिन की गोलियां होती हैं, आइवरमेक्टिन के इंजेक्शन होते हैं, लोग धड़ाधड़ दबा दबा के डॉग्स के अंदर देते रहते हैं। तो जो स्कैबीज़ है, जो सब मेंज है, जो सब पैरासिटिक इन्फेक्शन है उसमें काम करती है सिर्फ आइवरमेक्टिन। बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा रोल उसका है नहीं। इसके अलावा आपने एक देखा होगा जो आ, कुछ ब्रीड्स ऐसी हैं जो अमेरिकन बुली है या बुलडॉग है, जो ब्रीड्स इनके अंदर खारिश हमेशा होती रहती है। ये एटोपिक डर्मेटाइटिस का केस है जब खारिश बार बार रिपीट हो रही है, जब तक आप दवाइयाँ दे रहे हो तब तक उसमें आराम रहता है, जैसे दवाई बंद करते हो फिर दोबारा स्किन प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। इस टाइप के केसेस के लिए, एटोपिक डर्मेटाइटिस के लिए आजकल बड़े लेटेस्ट ड्रग आई हैं, ब्रवेक्टो आई है, नेक्स्ट गार्ड आई है, ये बहुत ही अच्छा काम करती हैं। ये अपने डॉक्टर के साथ पूछ के आप जो भी वहाँ पे अवेलेबिलिटी हो आप दे सकते हो। फोर्थ नंबर पे आता है एंडोक्राइनोलॉजी। एंडोक्राइनोलॉजी भाई बड़ी रेयर है, पर मतलब उसको डायग्नोस करना बहुत ज़रूरी है और ये हम खुद डायग्नोस ही कर पाते हैं। कई बार क्या होता है कि हम बाल कटवा के डॉक्टर के पास चले जाते हैं या कुछ और कंडीशन होती है तो कई बार ध्यान नहीं जाता। तो इसका टिपिकल सिम्टम क्या होता है एंडोक्राइनोलॉजी का, जो सा हाइपोथायरॉयडिज्म है बीमारी, कुशिंग सिंड्रोम है, इसके अंदर क्या है कि डॉग के बाल ना सिमेट्रिकल एलोपेशिया हो जाते हैं, दोनों तरफ से एक तरह से झड़ जाते हैं और टेल होती है और रेड टेल अपीयरेंस हो जाती है, टेल टेल के सारे बाल झड़ जाते हैं और जैसे चूहे की पूंछ होती है उस तरह से लगने लग जाता है। ये हाइपोथायरॉयडिज्म में होता है। इसके अंदर T three, T four, T S H ये टेस्ट करवाने पड़ते हैं, जिससे वैल्यू हमारे को पता लगती है और उस हिसाब से डोज कैलकुलेट होती है कि हमारे को ऊपर से उसको कितना थायराइड हार्मोन देना है। अब हमने चारों चीज़ें देख ली। अब हम बताता हूँ मैं आपको कि इसमें कैसे कैसे हमने रखना है डॉग का। आप जब भी अपने डॉग को मिक्स्ड इन्फेक्शन हो रखा है या फंगल बैक्टीरियल इस टाइप का हो रखा है तो आप आधे से एक घंटे के लिए बॉडी के ऊपर लगाए छोड़ देना है। उसके बाद एंटी फंगल शैम्पू आपने यूज़ करना है। जो मेरा पर्सनल फेम, फेवरेट है वो कैनोफिलिया का एंटी फंगल शैम्पू है। आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, इसको ऑर्डर देने के लिए नीचे वाले नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपने क्या करना है, पहले आधा पौना घंटा एक घंटा लगा के छोड़ना है सोल्यूशन जो भी हमने होम्योपैथी बताई थी। उसके बाद ये शैम्पू रगड़ के शरीर पर लगाना है और आधा घंटा छोड़ देना बॉडी पे। कोई भी जो प्रोडक्ट मैंने आपको बताया है वो आँखों में नहीं लगने देना और चाटने नहीं देना, और आधे घंटे के बाद वॉश कर देना। मैं कहता हूँ आपको इतना बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, बहुत ही मस्त। करता हूँ गाइज आपको ये वीडियो कुछ इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आप होम रेमेडी यूज़ करके अपने डॉग के स्किन प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर वीडियो में अभी तक बने रहे हैं तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना भाई, और जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ाओ भाई। अब आपके सब्सक्राइबर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। Thanks for watching guys, love you all. ऐसी वैसे अपना प्यार बनाए रखिए, वीडियो देखते रहिए। Thanks for watching.